नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो देखिए, पोषण ट्रैकर ऐप की ओर से एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है। जैसे कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप को ओपन करते होंगे, इस प्रकार से मैसेज आप लोगों को देखने को मिल रहे हैं। तो ये नया नोटिफिकेशन क्या है और पोषण ट्रैकर ऐप की जो सर्वर की प्रॉब्लम है वो कब तक ठीक होने वाली है, आपको इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों के लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देख लीजिएगा। वीडियो आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन दबाने के बाद ऑल का बटन ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
तो देखिए।
ये जो पोषण ट्रैकर ऐप की ओर से नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ये किसी किसी आंगनबाड़ी सेविका के होम पेज पे देखने को मिल रहा होगा। एक आंगनबाड़ी सेविका ने हमें ये मैसेज किया है कि पोषण ट्रैकर ऐप पे ये जो मैसेज है वो क्या है। तो देखिए, ये जो पोषण ट्रैकर ऐप की स्पीड है वो काफ़ी स्लो हो चुकी है। तो इसी स्पीड को फास्ट करने के लिए ये पोषण ट्रैकर ऐप का जो मेंटेनेंस का कार्य है वो चल रहा है। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि पोषण ट्रैकर ऐप में तमाम तरह की जो परेशानियां हैं वो आप लोगों को हो रही है, जैसे कि लॉगिन को लेकर परेशानी हो रही है या फिर बेनिफिशरी को डिलीट करने जा रहे हैं तो वो डिलीट नहीं हो पा रहे हैं, या और भी जो परेशानियां हैं आप सभी को, उसी परेशानी को ठीक करने के लिए ये जो मेंटेनेंस का कार्य है वो किया जा रहा है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, we are currently under maintenance till Sunday thirty January. ये जो मेंटेनेंस का कार्य है वो तीस जनवरी तक चलने वाला है। और देखिए, पोषण ट्रैकर ऐप की जो सर्वर की प्रॉब्लम है उसी सर्वर की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए ये जो मेंटेनेंस का कार्य है वो चल रहा है। जैसे कि काफ़ी समय से ये सर्वर की प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि अपडेट आते हैं वो तो ठीक होता है, फिर उसके बाद जैसे जैसे काम होता है तो सर्वर पे लोड होने के कारण ये जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो स्लो हो जाता है। धीरे धीरे जो आंगनबाड़ी सेविकाएं इस पोषण ट्रैकर ऐप से जुड़ रही हैं और डाटा अपलोड कर रही हैं तो सर्वर पे लोड होने के कारण आपका जो पोषण ट्रैकर ऐप है वो एकदम स्लो हो चुका है। तो इसी सर्वर को ठीक किया जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं, as we are migrating to cloud for smooth operation. ये जो पोषण ट्रैकर ऐप की आ, सिस्टम है उसमें क्लाउड सिस्टम को लाया जा रहा है, यानी क्लाउड सिस्टम की ओर ये पोषण ट्रैकर ऐप बढ़ रहा है। क्लाउड सिस्टम क्या होता है, जैसे कि क्लाउड सिस्टम एक सर्वर है, इस सर्वर पे ऑनलाइन जो डाटा एक्सेस किया जाता है उसी पे ये काम हो रहा है। और जैसे ही ये जो ऑपरेशन है वो सक्सेसफुल हो जाता है तीस तारीख तक, तो ये जो पोषण ट्रैकर ऐप की स्पीड है वो तीस तारीख तक एकदम ठीक हो जाएगी।
You might face interruption while accessing application. तो आप लोगों के साथ जो अभी प्रॉब्लम चल रही है वो अभी फ़िलहाल 30 तारीख तक चलने वाली है। 30 तारीख के बाद ही आप लोग के पोषण ट्रैकर ऐप की जो स्पीड है वो फास्ट होगी। Thank you for your patience. तो आप सभी का धैर्य से काम करने के लिए धन्यवाद, ऐसा मैसेज आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। तो उम्मीद है कि ये जो पोषण ट्रैकर ऐप का मेंटेनेंस का कार्य है वो 30 तारीख तक खत्म हो जाए और जो पोषण ट्रैकर ऐप की स्पीड है वो फास्ट हो जाए, जिससे कि आंगनबाड़ी सेविकाओं को जो प्रॉब्लम आ रही है वो आगे इस प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। उम्मीद है कि आज के इस वीडियो से आपको इसके बारे में जानकारी मिल गई होगी। वीडियो आप सभी को कैसा लगा, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड इस वीडियो को आंगनबाड़ी बहनों के साथ शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।